तो लिजी दोस्तो नए वीडियो के साथ आप सब के सामने पर सते हे आप हुखाने के लिए तो दोस्तो नए आज आपके लिए कहानी लेकर आई हूँ और कहानी दोस्तों मुझे पता है कहानिया एक इतना important role play करती है उनसे बहुत सारी learning हमें मिलती है बहुत सारी चीजे ऐसे है जो हम लोग सीखते है दोस्तों बिलकुल कि कहानी एक ऐसा माध्य में जो हमें काफी को सिखा देती है दोस्तों इसके लिए मुझे आप सब का बहुत कि अच्छे लापिंग मौंग थे तो वो क्या करते है लापिंग मौंग यानी हसते वे जो सादू तो वो क्या करते किसी भी पहले गाओं जाते और जाके बहां खड़े हो कि ना मतल बिलकुल सर पे बाल नहीं है और पूर्टली ती कंदे पे उन जुलागा उसे भसते रहते हाँ मुझे पता है आपको याद आगया होगा हम सब देखते है ना चोड़े-चोड़े लाफिंग गुथा जे उन्हीं के ही स्टोरी है तो दोस्तों वो क्या करते हैं वो किसी भी गाउं में जाते हैं और जाकर सिर्फ हसना स्टार्ट कर देते एक हसरा है दूसरा हसरा है तीन वेढ़ आसपा हडेथी सारे लोग भंग जते बेफ्लतुल में ри मतलब में हसरे हसरे दोस्तों उसके बाद में क्या हुआ देरे दीरे देरी ना अ दोस्तों वो पूरे गाउं में फैल कौस्ते और डूस्तों लोगों में यह जाते ह स्ट्री प्रश्णित हो बहीं कि यह ती स्भीक्राटीजिता नहीं कुछ नहीं बोलते जाते आए जाते आपने जाते हो खसते और इस तरह से दोस्तों क्या हो हसते ज़को काफी न पेवस हो गई काफी लोगों को पसंद करने लगया कि वह थीन जन आते हैं और सिर्फ था थे ते मिलिए जगह में इतना फिल सारा हसी लोग उनको काफी पसंद करने लगे दिरे पुरी चाइना भी उन्ती ख्याती ब्यागत होगी तो समय बीटता चला गया और एक दिन आया क्यों बोडे हो रहे तो उनका जो एक साथी था ना एक रात ना वह नहीं रहा और वह तो अकेरे पड़ गड़े और वह नहीं रहा दोस लोगों तो के बात पहुंची तो उनको ना बड़ा यह लगा कि अरे सारे जिंदीगी इन्होंने हसा है पहले तो उन्हें तो उन्हें तो उन्हें पहसते रहे आज तो यह रोईंगे पकी बात है वही हो गया लेकिन जब सारे के सारे के सारे इकत्थे होए सब तो दोस्तों क्या कर रहें और नों हचा भाइसना शुरू कै रहने हो फिर से वह इस हुसरे और एक अल्लग की हची थी जो बहुत जोरों से तो उनको कुछ लोगों को तो बड़ा दुख्यादी एंक इनका दिमाग इसा होग गया इनका साथ ही इनके बीच नही रहा तो लग उसके उसुप दोनुने ने मुह से कुछ भोला, उन्होंने कहा कि देखो, जिंदगी क्या है, जिंदगी हसने गाने के लिए सिफ सिफ रह सो हसो हसो, और सबसे बड़ी चीज यह है कि हम प्रकर्ति का रहसे हमें पता चल गया, यह जो ब्रहमान्द है वह हम सब को देख रहा है, लेकिन उसने पहले बाजी मार ली वो पहले चला गया, गभए फॉक्त गया तुझे अपने मन ने कउल कोई गड़ हुआई कोई उसके पनबण अपने मन में रच Черपा रफ लाई नहीं डीक पे जीट ग़ा तो मैं शुद्धू, मुझे कोई नई कपने देने की जुरूरत नहलाने की जुरूरत नहीं, मैं ऐसे भी शुद्धू, तो उन लोगों को अना ऐसी हसी आ गई, और सारे लोग जो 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 से हसने लगे, उसके बाद में जो दो बचे हुए थे ना, यानि जो लाफिंग देखा, तुमने हमसे आखरी मौका भी छीन लिया, और लोगों के चहरे पे फिर से तुमने हसी लेकर आ गए, तो दोस्तों, कितनी गहरी और खूबसूरत चीज है दोस्तों, इस दुनिया में ना, दोस्तों हम अगर देखने जाए ना, तो हसी, खुशी, प्यार के अलाव करें हैं कि हमने ही, फ़िस्तों, इतना जाता है, दोस्तों, दोस्तों, राभर चीजे को बेने में किस्या जाता है, तो दोस्तों, कि दोस्तों हमें अपनी हसी खुशी को उन लापन की अनोंगी तरे बरकरार के थे, हो बिल्कुल मैं खुद यही काम करने की कुशिश करते हुआ दोस्तों आप सब के साथ हमें खुशिया बाटने का काम करते हुआ। और आप सबके साथ हो करना है यहां? ओके दोस्तो तो यही प्यारी सी लर्णिंग के साथ आज का एपिसोड में यहीं भी खतम कर रहे हूँ उमीद है आपको पसंद आएगा बहुत जल मिलूँगी नएए वीडियो के साथ क्या कर रहे है तर्फ तर्फ कर रहे हैं टेल यहीं क्यों सहा है नहीं इस्टोर यहीं बहुतै रह ब intimacy लस संद्धै की आख